देखो, आज हम जो है एक नया कोर्स लॉन्च करने जा रहे हैं। कोर्स का नाम है Indian Forest Service Optional Agriculture Engineering. अगर आप यूपीएससी का पेपर देखोगे, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का, तो उसमें एक Indian Forest Service का पेपर होता है। उसमें Indian Forest Service में जब आप प्री एग्जाम क्लियर करते हो, फिर आप मेन एग्जाम के लिए अपेयर होते हो, तो मेन का जो ऑप्शनल पेपर होता है उसमें से एक पेपर Agriculture Engineering हो सकता है अगर आप चूज़ करते हो। तो उसका हम जो है कोर्स लोन कोर्स करने आ रहे हैं लॉन्च पूरा। पहली बात, ये आपका जो कोर्स होगा ये आपका Optional Agriculture Engineering का है सिर्फ, ठीक है। वीडियो कोर्स भी है, <clears throat> टेस्ट सीरीज भी है, लेकिन ये है सिर्फ किसका, आपका मेन का जो एक ऑप्शनल होगा, दैट इज Agriculture Engineering. इसमें क्या-क्या फीचर्स रहेंगे, क्योंकि मुझे बहुत बच्चों का फ़ोन आया था कि सर हमारे पास जो Agriculture Engineering का है उसका कोई वीडियो कोर्स नहीं है, कोई कोचिंग नहीं करवाता, कंटेंट नहीं है, क्वेश्चन नहीं मिलते, previous year question paper solve नहीं होते, तो क्यों ना आप एक कोर्स जो है प्रोवाइड करो। तो हमारे पास बहुत बच्चों का फ़ोन आया मेरे पास, बहुत सारे बच्चों का, कि सर आप एक यूपीएससी का कोर्स बना दो, हम उसकी तैयारी करते हैं। यूपीएससी एक ऐसी एजेंसी है जो आपके सेंट्रल के एग्जाम जो है रिक्रूटमेंट कराती है। Indian Forest Service जो है IFoS बोलते हैं इसको, ये एक सेंट्रल लेवल पे सर्विस होती है, ठीक है। तो इसका Agriculture Engineering का अगर मैं ऑप्शनल की बात करूँ, राइट, तो हम ये एग्जाम लॉन्च करने आ रहे हैं। इसमें आपके तीन फीचर्स रहेंगे। प्री रिकॉर्डेड वीडियोस हैं इसमें, ठीक है, लाइव क्लास नहीं है इसमें, पहली बात ध्यान रख लो, प्री रिकॉर्डेड वीडियोस हैं। वैसे भी यूपीएससी की जो भी प्रिपरेशन करता है वो बच्चा बहुत मैच्योर होता है ना, वो तो बहुत ही मैच्योर होता है। फिर उसमें Handwritten Notes मिलेंगे। नोट्स हमारी टीम ने जैसे कुछ भी सेक्शन पढ़ाना हो तो जो भी Handwritten Notes होते हैं उसको जो भी इंपॉर्टेंट सेक्शन है उसके Handwritten Notes प्रोवाइड कराए जाएँगे। अच्छी राइटिंग में है वो, मैंने खुद देखे हैं वो नोट्स पर्सनली, तो these notes have been provided in a good hand writing. और आपकी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज रहेगी। टेस्ट सीरीज का हमारा बहुत ज़्यादा असमंजस की स्थिति थी, कैसे how we, how we will provide a test series, क्योंकि पेपर जो होता है सब्जेक्टिव पेपर होता है। ये मैं डिस्कस करूंगा पूरा, ये वीडियो भी थोड़ी लंबी रहेगी कि कैसे पेपर होता है, क्या चीज़ें होती हैं, कितनी जॉब्स आती हैं, कैसे यूपीएससी एग्जाम ऑर्गेनाइज कराता है। सब्जेक्टिव पेपर होता है। सब्जेक्टिव का मतलब क्वेश्चन होगा आपके, उसके दो पेज लिखने पड़ेंगे, फिर आपका आंसर रीचेक होगा, ऐसे करिए। तो उसके लिए जो हमारी टेस्ट सीरीज है उसका हमने एक शेड्यूल बनाया है। जनरली पेपर जो इस साल का पेपर है वो आपका, आ, जो हम टेस्ट सीरीज करवा रहे हैं वो हम करा रहे हैं सितंबर से अक्टूबर मंथ में, क्योंकि नेक्स्ट मंथ में आपका एग्जाम है। तो सितंबर से अक्टूबर ही आपकी टेस्ट सीरीज चलेगी। आठ टेस्ट रहेंगे इसमें, चार <clears throat> सेक्शनल टेस्ट हैं और चार आपके फुल लेंथ टेस्ट हैं। तो इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है, डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो जो वीडियो कोर्स स्टार्ट हो रहा है उसमें वीडियोस हैं, प्री रिकॉर्डेड वीडियोस मैं फिर से बोल रहा हूँ, लाइव क्लास नहीं है, pre recorded videos, Handwritten Notes मिल जाएंगे और टेस्ट सीरीज रहेगी, ठीक है। जो रजिस्ट्रेशन डेट है वो आपकी एक मार्च से पंद्रह मार्च तक जो है आप इस कोर्स में रजिस्टर कर सकते हो। कब से? एक से पंद्रह मार्च तक, ठीक है। जो स्टार्ट होगा वो फिफ्टीन मार्च से स्टार्ट होगा। इसमें अभी जो कोर्स का हमने प्राइस रखा है वो आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, it's including GST, that is a videos plus test series.
ये क्या है? Combo Pack है Videos plus test series. अगर आप खरीदते हो तो पच्चीस हज़ार है। अभी इसमें ट्वेल्व परसेंट ऑफ है, तो अगर आप अभी ज्वाइन करते हो कूपन कोड आपको मिल जाएगा। आप ये वाला कूपन कोड यूज़ कर सकते हो, UPSC IFS, ये आपका कोड रहेगा, ठीक है। कैप्स में रहेंगे सारे कैपिटल। ये आप कूपन कोड यूज़ कर सकते हो, इसमें आपको ट्वेल्व परसेंट जो है ऑफ मिलेगा। तो आपको ये बाईस हज़ार का पड़ेगा। कितने का? ट्वेंटी टू थाउजेंड का। तो price will be twenty two thousand, ठीक है। ठीक है, तो आपको कितने करेगा? बाईस हज़ार का ये कोर्स रहेगा टोटल, ठीक है। तो इसमें आपकी इतनी चीज़ें हो गई, तो चीज़ें क्लियर हो गई आपको। Optional Agriculture Engineering का कोर्स है, इसमें प्री नहीं है, प्री अलग होता है, जीएस होती है उसमें। मेंस में आपके ऑप्शनल दो होते हैं, एक जीएस का पेपर होता है, इंग्लिश का पेपर होता है। तो इसमें सिर्फ Agriculture Engineering Optional का बहुत क्लियरली मेंशन्ड है, लेकिन ये बहुत ही लेंदी पेपर होता है। इसका सिलेबस मुझे काफ़ी वास्ट लगा। एक तो आपको Agriculture Engineering पढ़नी पढ़नी है, प्लस आपको जीआईएस, रिमोट सेंसिंग हो गई, इंस्ट्रूमेंटेशन हो गया और कंप्यूटर, वो पूरा भी कवर करना है, ठीक है। हमने ये कोर्स को कैसे डिजाइन करा है, इसमें हमने लगभग if you see from 2000, हम सन 2000 से लेके 2019 तक के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है IFS की, Indian Forest Service की, उसको डिस्कस करा है, जो यूपीएससी के पेपर है। पहली बात तो हमारी टीम के लिए बहुत मुश्किल था, आप समझ रहे हो कितना बड़ा टास्क था कि पहले प्रीवियस ईयर पेपर को अरेंज करना, फिर उसको चैप्टर वाइज सेग्रीगेट करना, फिर उनका सॉल्व करना। तो ये बहुत ही टीडियस टास्क था हमारी पूरी टीम के लिए। So it's a very difficult task because अभी तक कुछ था ही नहीं ऐसा कि लाइक कि जिससे हम जा सके, कोई बुक्स अवेलेबल नहीं थी, तो इसलिए पूरा फिर हमें स्क्रैच से करना पड़ा इस कोर्स के लिए। तो ठीक है, इसमें आपको मैंने बता दिया क्या क्या रहेगा, pre recorded videos, handwritten notes और online test series. जो टेस्ट सीरीज का शेड्यूल है उसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। ये आपका टेस्ट सीरीज का शेड्यूल है, इसमें आपके आठ टेस्ट रहेंगे, ठीक है। जो आपकी बाईस ईयर कोर्स है उसमें टेस्ट सीरीज भी इंक्लूड है। अगर कोई बच्चा सिर्फ टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहता है, if you want to join only test series, अगर आप जो है सिर्फ टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हो, ठीक है, तो उसको डिस्कस करते हैं। अगर आप सिर्फ टेस्ट सीरीज में इंटरेस्टेड हो तो आप सात हज़ार रुपये की टेस्ट सीरीज है वो आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। वो भी आपका फिफ्टीन मार्क्स रहेगा। तो टेस्ट सीरीज की कॉस्ट है सेवन थाउजेंड है। कॉस्ट ज़्यादा इसलिए रहती है, आप यूपीएससी या कोई भी जनरली कोर्स देखोगे उसी टेस्ट सीरीज की कॉस्ट ज़्यादा रखने के दो रीजन होते हैं। क्यों? क्योंकि सब्जेक्टिव टेस्ट सीरीज है, आप आंसर लिखोगे, उसको अपलोड करोगे, फिर हम उसे प्रिंट आउट निकाल के हम चेक करेंगे, फिर हम आपको चेक करके वापस देंगे, क्योंकि सब्जेक्टिव आंसर है। तो उसमें एक उसमें मतलब काफ़ी मैनुअल जो होता है प्रोसेस इंक्लूड होती है। तो that's why the price of the test series goes high if you see in the UPSC की जितनी भी टेस्ट सीरीज होती हैं। तो सेवन थाउजेंड की टेस्ट सीरीज रहेगी, इसमें आपके आठ टेस्ट अवेलेबल है, ठीक है, जो आपका टेस्ट वन दिख रहा है, अब मैं आपको यहाँ पे डायरेक्ट सिलेबस डिस्कस करता हूँ। ये आपका सेक्शन वन है, जो आपका फ़र्स्ट सितंबर टू थाउज़ेंड को टेस्ट होगा। आपका ये सिलेबस होगा और जो आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर होगा विद इन टू वीक्स। कैसे रिज़ल्ट डिक्लेयर होगा? हम आपका टेस्ट लेंगे, चेक करेंगे उसको, नंबर अलॉट करेंगे, फिर जो भी आपकी नंबर्स होंगे और जो भी क्या आपकी गलतियाँ हैं, क्या आपकी अच्छाइयाँ हैं, क्या कमेंट्स हैं, उसको हम वो करेंगे, उसी में मेंशन करके फिर हम सर्वर में अपलोड कर देंगे। पूरा काम ये ऑनलाइन ही होगा, मतलब आपको ऑनलाइन ऑनलाइन ही क्वेश्चन पेपर कंप्लीट डाउनलोड करना है, टाइम अपना सेट करना है, रूम पे बैठ के उसको लिखना है, फिर वो लिखने के बाद स्कैन करके फिर वो अपलोड करना है वहाँ पे। तो इस तरीके से आप जो है टेस्ट सीरीज रन करेंगे। ठीक है, तो आपका एक पहला टेस्ट जो है वन सितंबर को होगा, दूसरा टेस्ट आपका नौ सितंबर टू वन ट्वेंटी वन को होगा, तीसरा टेस्ट बीस सितंबर को होगा, चौथा आपका ट्वेंटी सेवन सितंबर को होगा। तो ये चार आपके हो गए sectional test, topic wise test है, इसमें लगभग मैक्सिमम सिलेबस इंक्लूड है। फिर आपके इसमें दो पेपर होते हैं ऑप्शनल वन के, आपके जो भी आप ऑप्शनल चूज करते हो उसके दो पेपर होते हैं, वन और टू। तो एक वन का पूरा टेस्ट है फाइव अक्टूबर को, फिर सेकंड का पूरा टेस्ट है फोर्टीन अक्टूबर को, फिर वन का पूरा टेस्ट है उन्नीस अक्टूबर को, फिर सेकंड का पूरा टेस्ट है थर्टी अक्टूबर को। सो वी आर हैविंग जो हमने टेस्ट सीरीज बनाई है सितंबर और अक्टूबर में, क्योंकि ये प्रोसेस तभी होनी चाहिए जब मैक्सिमम बच्चे यहाँ पे टेस्ट दें। तो दो महीने आपके लिए टेस्ट के लिए बुक करे गए हैं, इसलिए सिर्फ दो महीने रखे हैं क्योंकि आप बहुत सारे ऑप्शनल तैयार कर रहे हो। Agriculture Engineering उसमें से एक ऑप्शनल है, आपको दूसरा ऑप्शनल फॉर एग्जाम्पल अगर आप फॉरेस्ट्री ऑप्शनल चूज कर सकते हो तो उसको भी पढ़ोगे, जीएस भी पढ़नी है, इंग्लिश भी पढ़नी है। यहाँ पे आपको देखना है कि आप सभी सेक्टर को इक्वल वेटेज दो। देखो अच्छा बच्चा कौन सा है जो सभी सभी सेक्शन को इक्वल इंपॉर्टेंस दे रहा है। आप Agriculture Engineering को भी इंपॉर्टेंस दो और दूसरी ब्रांचों को भी इंपॉर्टेंस दो। अब ठीक है, तो ये तो आपका हो गया पूरे कोर्स का। तो कोर्स में आपकी प्री रिकॉर्डेड वीडियोस हैं, टेस्ट सीरीज है, ठीक है, <clears throat> और आपका ये कंटेंट रहेगा और Handwritten Notes रहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट करते हैं। देखो अब मैं डिस्कस करता हूँ यूपीएससी के कुछ स्टेटिस्टिक्स। मुझे पता नहीं लग रहा कि आपको दिख रहा है नहीं दिख रहा, मैं यहाँ पे क्लियरली, क्योंकि इसको हम काफी डिटेल में डिस्कस करेंगे। यूपीएससी देखो सबसे बड़ी अगर जॉब मैं देखूँ Agriculture Engineering की, इफ यू सी, अगर आप Agriculture Engineering की सबसे बड़ी जॉब देख रहे हो, ठीक है, अगर आप Agriculture Engineering की सबसे बड़ी जॉब देख रहे हो तो वो यूपीएससी है। IFS Indian Forest Service से बड़ी कोई जॉब मेरे हिसाब से तो नहीं है। इफ यू आर गोइंग, अगर आप पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन में आना चाहते हो और एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में आना चाहते हो, दोनों आपकी जो पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन है, आप कोई भी एग्रीकल्चर के लिए पॉलिसी जो करते हैं, मेन डिजाइन करते हैं, वो आपके जो IFS क्वालिफाइड स्टूडेंट्स होते हैं जो आपके मिनिस्ट्री में पहुंचेंगे, वही आपकी जो मैक्सिमम पॉलिसी जो है ड्राफ्ट करते हैं। सबसे अच्छी बात क्या है, इस, अगर मैं इस एग्जाम की बात करूं, पहली बात ये एग्जाम जो है यूपीएससी ऑर्गेनाइज कराती है, तो यहाँ पे वो अनसर्टेनिटी नहीं है। मतलब अगर आप देखोगे प्रीवियस ईयर हर दस साल में यूपीएससी का बिल्कुल फिक्स होता है कि इस साल पेपर होगा, इस टाइम पर मेन होगा, मतलब the calendar is fixed and UPSC is following it from the last years. तो वो उनका ट्रेंड बहुत अच्छा है कि आपको पता है सर्टेनिटी है, हाँ भाई वैकेंसी आएंगी हर साल, मुझे प्रिपरेशन करनी है, तो एक सर्टेनिटी होती है। दो ऐसा नहीं है कि हर साल आएंगी, पर हर साल आ ही रही हैं। इफ यू सी यूपीएससी तो एक ऐसी एजेंसी है इंडिया में कि जो बिल्कुल हर एग्जाम अपने टाइम पे करवा रही है, जिसको बोल सकते हैं कि बहुत ही efficient in, in terms of the organising the exam and in, in terms of the कि रिक्रूट करा जाए वैकेंसीज को। तो अगर मैं बात करूँ ट्रेंड देखते हैं अब 2014 में ये लिखा है, ये आपकी जो यूपीएससी की रिपोर्ट है एनुअल वहीं से लिया गया है, डायरेक्ट टेबल ली गई है। Year wise number of the vacancy of the candidate in 2014 से 2018, 2014 से 2018 तक की पूरा, क्योंकि 2019 का भी रिपोर्ट था नहीं वहाँ पर, तो इसलिए हमने लिया नहीं, जब अवेलेबल ही नहीं है तो हो सकता है कि एक दो महीने में आ जाए। 2014 में 85 वैकेंसी आई थी, 2015 में 110 वैकेंसी थी, 2016 में फिर 110 थी, 2017 में फिर 110 थी और 2018 में कितनी थी? 90। तो आपको दिख रहा होगा वैकेंसीज का ट्रेंड लगभग यही है, 90 से 100, 110 कभी कभी, तो ये आपका ट्रेंड है वैकेंसीज का। जो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स अप्लाई करते हैं, इसमें देखो आपका एग्जामिनेशन तीन स्टेप में होता है, प्री, मेन और इंटरव्यू। प्री में जो नंबर ऑफ कैंडिडेट अप्लाई करते थे वो 2,22,000 कर रहे थे 2014 में, फिर 2015 में 2,21,705, फिर 2016 में 2,52,000, फिर 2017 में 2,31,000 और फिर 2018 में 2,72,000। ये लोग तो फॉर्म भरते हैं, अप्लाई करते हैं। अपीयर मतलब एक होता है फॉर्म भरना, एक होता है फॉर्म के बाद अपीयर होना। लाइक आपने फॉर्म भर दिया, आप एग्जाम देने ही नहीं गए तो आप अपीयर ही नहीं हुए। तो जो अपीयर होते हैं वो लगभग हाफ हो जाता है, लगभग ऑलमोस्ट। तो देखो दो लाख बयासी ने भरा था, लेकिन अपीयर कितने हुए? सत्तानवे हज़ार। तो ये मेन फिगर है हमारे लिए कि how many number of the candidates have appeared for the examination, ये हमारे लिए ज़्यादा मेन है, ठीक है। तो अगर आप इसको देखोगे तो ये जो आई है फिगर, इस पर फोकस रखते हैं, तो ये आपका ये है सत्तानवे हज़ार दो सौ पाँच, फिर एक लाख एक हज़ार चार सौ चार, फिर अठानवे हज़ार दो सौ, फिर एक लाख पाँच हज़ार तीन सौ चौवन और एक लाख बाईस हज़ार पाँच सौ सत्रह। So these are the number of student who have appeared. तो लगभग बोल सकता हूँ एक लाख दो या एक लाख तीन या अब, अब हो गया एक लाख बीस या एक लाख बाईस। तो लगभग एक लाख अगर हम लास्ट साल का डेटा लें तो एक लाख बाईस हज़ार बंदे जो है प्री के लिए अपीयर होते हैं। उसमें से जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्वालिफाई होते हैं वो है 1178। तो आपको ये जो है ध्यान रखना है, एक लाख बाईस हज़ार बैठ रहे हैं, ग्यारह सौ बंदे जो है लगभग ग्यारह सौ अठहत्तर बंदे क्वालिफाई होंगे। ऐसी लगभग ट्रेंड यही है। तो लगभग थाउजेंड के अप्रोक्स हो गए, तो ये, ये भी थाउजेंड के अप्रोक्स है, चौदह सौ हो गया, तेरह सौ हो गया, तेरह सौ, फिर ये ट्वेल्व हंड्रेड, तो बोल सकते हो बारह सौ टू तेरह सौ के बीच में रेंज है जितने नंबर क्वालिफाइड होते हैं। तो अपीयर्ड वर्सेस आपको ये रेशियो देखना है। जैसे यहाँ पे रेशियो लगभग हंड्रेड रेशियो बनता, ये थोड़ा सा बढ़ गया था, थोड़ा सा कम हो गया, ये भी हंड्रेड रेशियो बने लगभग लगभग, ये भी थोड़ा वैसे ही है। तो आप बोल सकते हो कि हाँ हर 120 में, हर 110 में एक कैंडिडेट जो है सिलेक्ट होगा।
ठीक है, ये आपका सिलेक्शन रेट है। अब इसमें से भी जो मेन, अब ये मेन में अपीयर होंगे तो इनको रीअप्लाई करना पड़ता है। वहाँ पे डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म वन या फॉर्म टू होता है, शायद फॉर्म वन होता है, आपको रीअप्लाई करना होता है। तो जितने बंदे आएँगे फिर ये रीअप्लाई करते हैं। अब कुछ बंदे जो होते हैं एएस के लिए ज़्यादा रुझान होता है उनका, तो वो एएस में ही अप्लाई करते हैं, क्योंकि यहाँ पे दो ऑप्शनल चूज करने हैं, वहाँ पे एक ऑप्शनल चूज करना है, तो थोड़ा पैटर्न भी अलग होता है। तो फिर यहाँ पे बंदे फिर रीअप्लाई करते हैं। तो आपको दिख रहा होगा ये, मतलब कुल मिला के आपको तो इस नंबर फोकस रखना है कि आपको यहाँ पे कम्पीट करना है। देखो अब देखो जॉब में मुझे बहुत बच्चों का फोन आता है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में, सर मैं किस जॉब की तैयारी करूँ? मैं बोलता हूँ देखो दो जॉब आपकी सर्टेन है। If you see in the bank in from the agriculture point of view there are two certain vacancies are there. मतलब बैंक के एफओ जो लगभग हर साल आ रहा है, दूसरा यूपीएससी। एटलीस्ट तुम्हें ये तो पता है ना कि इसका कैलेंडर सुनिश्चित है, और यूपीएससी से बड़ी कोई एजेंसी है नहीं इंडिया में। If, if, if you if you if you are talking about from the exam point of view, the UPSC have proved his credibility throughout. मतलब if you see the previous year pattern, तो उन्होंने अपनी क्रेडिबिलिटी को पूरा प्रूफ करा है कि हाँ भाई इस टाइम को एग्जाम होगा, रिजल्ट आएगा, वैकेंसी मिलेगी, और बहुत ज़्यादा चीज़ें जो एफिशिएंट एजेंसी बोली जाती है ना यूपीएससी उनमें से एक है। तो एटलीस्ट आपको एक क्रेडिबिलिटी है, ओके यार यूपीएससी है तो एग्जाम होगा ही, टाइम पर होगा, वैकेंसीज आएंगी, फिल होंगी, तो एटलीस्ट वो चीज़ें दिमाग में रहती हैं। लेकिन इस पेपर के लिए मेहनत भी उतनी है। सब्जेक्टिव पेपर होता है, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव पेपर में बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। सब्जेक्टिव में आपको लिखना आना चाहिए, आपको एक्सप्रेस करना आना चाहिए अपने को, आपको एनालिटिकल माइंड आपका होना चाहिए। ठीक है, डिस्कस करेंगे आगे चीज़ों को। तो ये आपके अपीयर्ड होते हैं, फिर ये इंटरव्यू में जाते हैं, फिर आपका एज ए सिलेक्शन होता है। तो 85 सेकंड वैकेंसी थी तो 85 बंदे सेलेक्ट हुए। तो आपको दिख रहा होगा कि आप बोल सकते हो एक लाख बीस हज़ार या एक लाख तीस हज़ार बंदे अपीयर होते हैं। तो बहुत ज़्यादा मैं कंपटीशन इसको नहीं मानता। If you see in every field you feel you will face the competition. मैं इसको बहुत ज़्यादा नहीं मान रहा हूँ, ठीक है, मतलब it's not very less but it's not that much high. And the second thing is you are having the assurance in the vacancies itself. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब देखते हैं ऐसी क्राइटेरिया क्या क्या होता है। अगर मैं एज लिमिट के बारे में बात करूं तो पहली बात तो ये यूपीएससी 2020 का लिया गया, क्योंकि 2021 का भी आया नहीं है, तो 2020 का ही था, तो उसी में पूरा ये बेस्ड है। तो मतलब जो इस साल का होगा वो नया आएगा, ये 2020 के हिसाब से डेटा है। तो आपकी एज जो है 21 साल होनी चाहिए, ठीक है, 21 ईयर्स होने चाहिए आप, और 32 साल के बीच में, 21 से 32। और ये ध्यान रखो जो कट ऑफ डेट है वो है 1 अगस्त 2020। कट ऑफ डेट आपकी कितनी है, 1 अगस्त 2020, वही आपकी कट ऑफ। एज लिमिट के बारे में बात करते हैं तो 21 से 40 के बीच में रहनी चाहिए। और जो डेट रहेगी आपकी डेट वो है आपकी 1 अगस्त 2020। मतलब इस डेट के हिसाब से आप चूज करोगे कि आपकी एज की रेंज क्या आ रही है। कट ऑफ डेट आपकी 1 अगस्त 2020 होती है। अगर मैं इस साल की बात करूं तो वो 1 अगस्त 2021 हो जाएगी अगर यूपीएससी का नोटिफिकेशन आता है। जनरली नोटिफिकेशन आएगा तो उसको री रीड कर लेना, ये पिछली बार के नोटिफिकेशन के हिसाब से लिया गया। जनरल जो आपका होता है 31 से 32 साल तक आप दे सकते हो पेपर। आपको अगर आप एससी हो तो आपको 5 ईयर्स का और ज़्यादा एक्स्ट्रा पीरियड मिलता है। 3 ईयर्स हो तो आपको ओबीसी ए मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके के आपको दे रखे हैं कि कैटेगरी वाइज आपको क्या-क्या सहूलियत मिलती है। तो 5 इयर्स का आपका शेड्यूल कास्ट में हो गया, और अगर आप ओबीसी में तो 3 इयर्स, बाकी आप सब अपनी कैटेगरी का देख सकते हो। तो generally for general is from 21 to 32 age, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं।
मिनिमम क्वालिफिकेशन, देखो क्वालिफिकेशन में क्या है, यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन है, कुछ ही ब्रांच अप्लाई कर सकती है, ब्रांच सारी मेंशन है। अगर आपके पास animal husbandry and veterinary science है, बॉटनी है, chemistry, geology, mathematics, physics, statistics, zoology, bachelor degree और एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री और engineering in any in any of the university. अगर आपका इंजीनियरिंग है, फॉरेस्ट्री है, तो ये सब ब्रांचेस जो है एलिजिबल है। ये ध्यान रखो, आप अगर आप फाइनल ईयर में हो तो यहाँ पे क्लियरली लिखा है the candidates who have appeared at an examination, ठीक है, अगर वो अपीयरिंग होने रखे हैं एग्जामिनेशन में तो वे अप्लाई कर सकते हो। बट द थिंग इज जब आपका मेन एग्जाम होगा तब आपके पास डिग्री हाथ में होनी चाहिए। सपोज अगर आपका अभी प्री होता है, फॉर एग्जाम्पल जून में अगर प्री होता है, तो अगर आपका प्री क्लियर हो गया तो जिस दिन आप मेन के लिए फॉर्म भरते हो, डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म वन, तो उस दिन तक आपके पास आपका रिजल्ट होना चाहिए। आप समझ रहे हो मैं क्यों बोल रहा हूँ? अगर आप अभी अपीयर हो रहे हो, सपोज करो आपने अभी फॉर्म भर दिया, अभी फॉर्म आएगा मार्च में, शायद फॉर्म फिलअप कराया जाएगा मार्च या फरवरी अभी एंड में, एक मार्च दो मार्च तक, तो आप एक मार्च दो मार्च को सपोज करो आपने फिल कर लिया, अब फाइनल ईयर में हो तो आप अपीयर हो सकते हो। बट जब आपका मेन, अगर आपका प्री क्वालिफाई हो गया ठीक है, लेकिन जब आप मेन के लिए अप्लाई करोगे, क्योंकि मेन के लिए आप री अप्लाई करते हो प्री, प्री करने के बाद, वहाँ पे आपको डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म वन भरना होता है, डी एफ फॉर्म वन, तब आपके पास डिग्री हाथ में होनी चाहिए। तो इन्होंने लिखा है which would render them educationally qualified to the commissioner examination but have not been informed of the result और also the candidate who intended to appear at certain, ठीक है, इंडियन मेन एग्जामिनेशन तक आपका रिजल्ट डिक्लेयर होना चाहिए, वहाँ पे आप मेन के नंबर डालोगे। तो बहुत सिंपल चीज़ है, यहाँ पर क्लियरली मेंशन है, आप गो थ्रू भी हो लेना वहाँ से। नंबर ऑफ अटेम्प्ट, ये ध्यान रखो यूपीएससी है, यहाँ पे नंबर ऑफ अटेम्प्ट भी फिक्स होते हैं कि जनरल का स्टूडेंट इतनी बार ही अपीयर हो सकता है। So if you see every candidate appearing at the examination shall be having the six attempt. Her, her student को छह अटेम्प्ट मिल रहे हैं। तो अगर मैं जनरल की बात करूं तो they can appear from twenty one to thirty two age and they are having the six, छह अटेम्प्ट आप दे सकते हो, मतलब छह ही बार इस परीक्षा के लिए दे सकते हो। मतलब छह बार कैसे काउंट होता है, अभी तक यूपीएससी कैसे लेता है, आपने फॉर्म भर दिया, अगर आप पेपर देने वहां चले गए और आपने अगर रजिस्टर भी कर दिया वहां पे, लाइक साइन भी कर दिया जाकर सेंटर पे, तो वो एक अटेम्प्ट काउंट होगा। अगर आपने फॉर्म भर दिया है, पेपर देने नहीं गए हो, तो वो अटेम्प्ट काउंट नहीं होता। तो अभी तक तो यही है, ठीक है। तो छह हो गए। अगर हम बात करें एस सी एस टी में तो वहां कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, provided that this restriction on the number of the attempts will not apply in the case of the scheduled caste and the scheduled tribe. So if you belong to the SC and ST, so there is no number of the, so there is no restriction on the number of the attempts. अगर मैं ओबीसी की बात करूं तो ये नाइन अटेम्प्ट तक जाता है। The provided further that the number of the attempts permissible to the candidates belonging to the OBC who are otherwise eligible shall be nine. For the OBC it will be the nine, for general it will be the six, and for the SC and ST there will be no restriction. ऐसे आप हर कैटेगरी का पढ़ सकते हो। डिटेल, डिटेल नोटिफिकेशन पढ़ने की आदत डाल लो आप, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो। अब ये इसका एग्जाम पैटर्न है। If you see the exam pattern, पहले आपका प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होता है, तो प्रिलिमिनरी जो भी आपका आईएएस का एग्जामिनेशन होगा उसी के साथ आपका ये होगा, फिर आपका मेन का एग्जामिनेशन होता है, फिर इंटरव्यू का। आप समझ रहे हो कि फेस क्या है, वन टू थ्री। तो हम जो कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं उसमें ना तो प्री है, मेन में सिर्फ आपका 400 नंबर का एक Agriculture Engineering अगर आप चूज करते हो ऑप्शनल, तो ये ऑप्शनल का ही कोर्स है। मेन में भी आपका एक जीएस का पेपर होता है, इंग्लिश का 300-300 नंबर के, 600 वो हो गए। फिर आप दो ऑप्शनल चूज करते हो तो 400-400 के वो होते हैं। तो जो 400 नंबर का एक ऑप्शनल है ये हम उसका कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आपको प्री देखो, प्री में क्या होता है, प्री में आपके दो पेपर होते हैं, जीएस और सी सेट। सी सेट में क्या होता है, सी सेट मतलब एप्टीट्यूड, रीजनिंग, जो आपकी इंग्लिश, अनसीन पैसेज, ये सब आता है, तो वो तो आपको 33% लाके क्वालिफाई करना होता है। इस 400 में जो आपका दो पेपर होंगे ना, जीएस सबसे इंपॉर्टेंट है, जो पूरी कट ऑफ बनेगी वो सिर्फ जीएस से बनती है, बाकी सेकंड पेपर में तो आपको क्वालिफाई करना है बस, just you will have to need to qualify, you will have to secure minimum thirty, thirty three percent, that's it. वो, वो कर लिया, बस हो गया आपका। फिर आपको मेन देना है, जो आपका सिलेक्शन होगा वो मेन और इंटरव्यू, कंबाइंड मेरिट बनती है 1700 नंबर में। अभी हम देखेंगे कट ऑफ कितनी गई थी पिछले साल की, तो वी आर हैविंग दिस, तो हम डिस्कस भी कर लेंगे उसको। ये रहा प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन आपका 400 नंबर का है, इसमें आपका पेपर 1 और पेपर 2। पेपर 1 आपका रहेगा प्योर जीएस, यहाँ पे आपकी जीएस आएगी पेपर 1 में। You will be having the history, geology, sorry history, economics, जितने भी हैं ये ज्योग्राफी, सब कुछ पेपर 1 में, करंट अफेयर, सब कुछ जोड़ लो। तो पेपर 1 तो आपको हो गया जीएस का। पेपर 2 आपका सी सेट है। सी सेट में क्या है, अगर आप इंजीनियर हो तो मतलब आराम से निकाला है, धूमधाम से निकलता है वो एग्जाम। उसमें क्या है पेपर 2 में 33% आपको लानी है, सी सेट जैसा है वो, क्या कहना, 33% लाने है मिनिमम क्वालिफाई, इसको तो क्वालिफाई करना है पेपर 2 को। आप 200 में 200 ले आओ तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, just you have to qualify. 200 number आपको ये, तो जो आपके 200 नंबर हैं वो ही कंसीडर होंगे कट ऑफ के लिए। ये आपको क्वालिफाई जरूर करना है, अगर आपने ये क्वालिफाई नहीं करा ना फिर तो आप इसमें भी ले आओ जितने मर्जी, तब भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा। आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? मैं ये बोल रहा हूँ जो कट ऑफ होगी वो इस पर डिसाइड होगी, बट आपकी ये कॉपी चेक हो, ये कॉपी को लीगल माना जाए, इसके लिए आपको इसमें 33% लाना जरूरी है। मान लो कि एक बच्चे के इसमें 150 आ गए, कट ऑफ जनरली 98 आती है एएस के लिए, IFS के लिए 116 आती है। मान लो कि इसमें 120 नंबर आ गए, पर इसमें अगर उसके 33% नहीं है तो वो इनएलिजिबल हो गया। अगर इसमें उसके 33% है और इसमें 116 117 है तो वो एलिजिबल हो गया। बहुत सिंपल, क्योंकि कट ऑफ तो इससे बन रही है। इसमें आप 200 भी ले आओ, इसमें 80 है तब भी नहीं हुआ। सिंपल सी बात है। आपका ये प्री हो गया, प्री तो आपका जस्ट स्क्रीनिंग टेस्ट से क्वालिफाई करने के लिए। सिलेक्शन आपका होता है मेन और इंटरव्यू पे। मेन आपका है 1400 का, 1400 नंबर का। एक जी जनरल इंग्लिश का पेपर है 300 मार्क्स का। जनरल इंग्लिश में आपकी जनरल चीजें आती हैं, रिपोर्ट राइटिंग, एसे राइटिंग, बहुत डिफिकल्ट पेपर नहीं होता है। General English is very easy if you see the other, other paper that is organise by the UPSC. अगर आप यूपीएससी के अदर पेपर का ट्रेंड देखोगे तो जनरल इंग्लिश कंपेटिवली ईजी रहता है। जनरल नॉलेज वो भी 300 नंबर का है। ये सब पेपर सब्जेक्टिव है मेन में, ये ऑब्जेक्टिव था। These are the objective, these are the all the subjective. Subjective मतलब आपको एक क्वेश्चन होता है, उसके नीचे जगह डिफाइंड होती है और उसको वहां पे लिखना होता है आपको आंसर, ठीक है, वो तो पता लगेगा ही। तो 300 300, फिर आप दो ऑप्शनल चूज कर सकते हो। ऑप्शनल मतलब आपके पास लिस्ट होती है सब्जेक्ट्स की, you will having the list of the 14 subjects, out of which you will choose 2 optional.
आप जो भी ऑप्शनल चूज करोगे, फॉर एन एग्जाम्पल अगर आप Agriculture Engineering का करते हो तो एक Agriculture Engineering का पेपर वन होगा 200 नंबर का, एक पेपर टू होगा Agriculture Engineering का 200 नंबर का। आप फॉरेस्ट्री चूज करते हो तो ऐसी फॉरेस्ट्री का पेपर वन होगा 200 नंबर का, पेपर टू होगा 200 नंबर का। तो इस तरीके से तो 1400 नंबर बैठते हैं। फिर आपका इंटरव्यू होगा 300 नंबर का, फिर 1700 नंबर की मेरिट बनती है, पहले मेन की मेरिट बनती है। तो देखो आप और डिस्कस करते हैं। तो ये आपके ऑप्शनल की लिस्ट है। यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं ऑप्शनल की लिस्ट कि ऑप्शनल आपके कौन कौन से होते हैं। ठीक है, तो देखो प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन आपको क्लियर हो गया। अरे एक मिनट, हाँ, तो आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट देखो यहाँ पे इसी ऑप्शनल में से आपको दो ऑप्शनल चूज करने हैं। आपके पास कौन कौन से हैं? Agriculture, agriculture engineering, animal husbandry and veterinary science, botany, chemistry, chemical engineering, civil engineering, forestry, geology, mathematics, mechanical engineering, physics, statistics and zoology. So you are having the 14 optional, but you will have to choose two out of this 14, right? आपको दो ही ऑप्शनल चूज करने हैं। प्रोवाइडेड फर्दर, आप अब इन कॉम्बिनेशन को चूज नहीं कर सकते जो कॉम्बिनेशन ये गिवन है। मतलब आप ऐसा चूज नहीं कर सकते कि एग्रीकल्चर और Agriculture Engineering को चूज कर लो। लिखा हुआ है clearly, provided that the candidates will not be allowed, will not नहीं है to offer the following combination of the subject. मतलब आप इन ऑप्शनल में से जो है कौन कौन सा ऑप्शनल चूज नहीं कर सकते आप, ये एग्रीकल्चर, मतलब आप ये चूज नहीं कर सकते कॉम्बिनेशन में दिस। अगर आप Agriculture Engineering ले रहे हो तो आप एग्रीकल्चर चूज नहीं कर सक-, कर सकते। ऐसी एग्रीकल्चर एंड एनिमल हस्बेंड्री, ऐसी agriculture and forestry, chemical and chemical chemistry and chemical engineering, क्या कि इसलिए कि कोरिलेशन है। अगर आपने Agriculture Engineering चूज कर ली और बीएससी एजी चूज कर ली, एग्रीकल्चर दोनों का सिलेबस में काफी कोरिलेशन है, हो सकता है आपका एक सेक्शन पूरा मैच हो जाए तो बच्चे को फायदा हो गया। तो इसलिए उन्होंने पूरा, देखो यूपीएससी है वो, वो सब जानती है, यूपीएससी को सब कुछ पता है कि बच्चे क्या क्या चालाकी कर सकते हैं, कि हाँ भाई ये ऑप्शनल चूज कर लिया। इसलिए लास्ट लाइन में ये भी लिखा हुआ है इंजीनियरिंग सब्जेक्ट में जो भी आपकी चारों इंजीनियरिंग है, agriculture engineering, chemical, civil engineering और मैकेनिकल, उसमें से भी आप चूज नहीं कर सकते दोनों एक साथ। मतलब आप ये कॉम्बिनेशन चूज नहीं कर सकते कि सर मैं एग्रीकल्चर और मैकेनिकल इंजीनियरिंग ले लूँ, नहीं, अलाउ ही नहीं है। अगर आप Agriculture Engineering ले रहे हो तो आप ये नहीं ले सकते मैकेनिकल इंजीनियरिंग, आप केमिकल इंजीनियरिंग ले सकते, सिविल इंजीनियरिंग ले सकते, आप बीएससी एजी भी ले सकते। जनरली मैं ऐसा बोलता हूँ, मेरा ऐसा मानना है, देखो सबसे पहले तो जिसमें आपका इंटरेस्ट है आप उस हिसाब से जाओ, आप इंटरेस्ट देख लो और यूपीएससी के साइट पे जाके उस पिछले साल के ना पेपर डाउनलोड कर लो और डाउनलोड करके एक बार 15-20 दिन या फिर 10 दिन उसको देखो आराम से। अगर आप उसमें कंफर्टेबल फील होते हो तो आप उसके साथ जाओ। लेकिन सपोज करो कि आपका इंटरेस्ट दूर से जाते है, मैथमेटिक्स में सपोज करो किसी का इंटरेस्ट है मैथमेटिक्स में, ये रहा मैथमेटिक्स, जनरली मैं बोलूंगा फॉरेस्ट्री के साथ जाओ क्योंकि ये इंटरव्यू में भी हेल्पफुल करता है, इट्स विल यू, और ये थियोरेटिकल सब्जेक्ट है और जनरली जल्दी प्रिपेयर भी होता है, शॉर्ट सिलेबस है। सो इफ यू आर, अगर आप मुझसे पूछ रहे हो लेकिन आपको अपना इंटरेस्ट चूज करना चाहिए, तो आप क्या करो, सबसे अच्छा तरीका क्या होता है, आप गए यूपीएससी के साइट पे, अपना इंटरेस्ट का सब्जेक्ट चूज करा, उसके पेपर डाउनलोड कर लिए। उस पेपर को डाउनलोड करने के बाद आपको आप देखोगे आपको कैसा लग रहा है, आप उस क्वेश्चन को समझ पा रहे हो नहीं, या आप डिफिकल्टी फेस कर रहे हो, तो मतलब बहुत जल्दी वो मत करना डिसाइड, वरना लोग ऑप्शनल कैसे चूज करते हैं, तेरा क्या है, अच्छा तेरा मैथ्स है तो मेरा भी मैथ्स है। <laughs> मतलब उनको ये नहीं होता, उनको ये होता है कि सामने वाले ने क्या चूज करा, तो डिपेंडेबल नहीं होना वहाँ पर, क्योंकि ये ऑप्शनल ही आपको हो सकता है काटर दिलाए, रैंक दिलाए। यहाँ पे एक एक नंबर मैटर करता है, इस एग्जाम में एक एक नंबर मैटर करेगा, क्योंकि एग्जाम ही उस लेवल का है, ठीक है। तो आपको ऑप्शनल क्लियर हो गया, तो Agriculture Engineering का ऑप्शनल है। जनरली इफ यू सी, अगर आपका, अगर आप सेफ जाना चाहते हो तो फॉरेस्ट्री चूज कर सकते हो, बाकी आप जो भी चूज करो, किसने रोका है भाई, पेपर आपका, रण क्षेत्र आपका, नीति आपकी, सब कुछ आपका, तो आपका जो मन करे वो चूज करो, ठीक है। नेक्स्ट देखो ये आपका रहा कि वैकेंसीज जो आई थी, 90 वैकेंसीज आई थी, इनका कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन है कि जनरल में कितनी होती है, ईडब्ल्यूएस में कितनी होती है, कितना आपका ये गया रिकमेंडेड कैंडिडेट, हाँ क्वालिफाइंग मार्क्स। अब हम डिस्कस करते हैं कट ऑफ कितनी आती है। मेन ये है कि अगर आप कट ऑफ देखोगे तो देखो प्री में आपका क्या था, 400 नंबर का पेपर था, you are having the pre that is a 400 जो मार्क्स का था, उसमें से सिर्फ आपके 200 marks, if you see the 200 marks will be counted as a pre, जिसके लिए आपकी कट ऑफ डिसाइड होती है। 200 में से जो आपकी कट ऑफ जाती है प्री की, वो आपकी जनरल के लिए जाती है 116, 116 नंबर। तो अगर आप IFS का प्री देखोगे तो ये जो कट ऑफ है आपकी, ये आपकी है 2019 कट ऑफ की, तो पिछले साल की है, लास्ट ईयर 2019 की, 2020 का भी डेटा है नहीं, तो 116 नंबर जो है प्री की कट ऑफ गई है, राइट। ईडब्ल्यूएस की बात करो तो ये गई है 112, ओबीसी की 114, एससी की 101 एंड एसटी की 101। तो ये 200 नंबर पे से गई है। जो आपका मेन का एग्जामिनेशन है, जो आपका 1400 का होता है, 1400 नंबर का, देखो प्री निकालना मैं मानता हूँ थोड़ा डिफिकल्ट है, एक Agriculture Engineering के लिए आपको वो सब चीज़ें पढ़नी पड़ेगी, पर बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, क्योंकि आपको दिमाग में क्या रखना है, 200 में से आपको 116 नंबर लाने हैं। अगर आपने प्री निकाल लिया तो मेन की कट ऑफ बहुत ज़्यादा नहीं गई है, 1400 में से 686, ये आउट ऑफ 1400 है। अगर आप देखोगे तो आपका Agriculture Engineering का इन 1400 में क्या है, एक Agriculture Engineering का ऑप्शनल का पेपर है, दो पेपर होंगे 200 200, राइट। दूसरा ऑप्शनल आप चूज करोगे, ऑप्शनल 1 ऑप्शन 2, ये आपका 200 200 होगा। तो 800 में से आप यहीं पे अगर 400 नंबर या 425 नंबर या 430 नंबर या 450 नंबर ले लेते हो, फिर 686 नंबर तो हो ही जाएँगे वहां पर। आपको देखना है कि आपको कैसे 686 नंबर लाने हैं। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ 400 नंबर का ये, 400 नंबर का ये, 800 ये, बाकी आपके दो पेपर बन रहे हैं 300 300 के, जीएस और इंग्लिश। जो मतलब आपको मेन ये है कि जो आपको अगर तैयारी करनी है इसमें, देखो प्रॉब्लम क्या होती है, अगर आप एएस की तैयारी करते हो वहां पे जीएस बहुत ज्यादा पढ़नी है, यहाँ पे जीएस आपको ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़नी है। क्यों? क्योंकि प्री आपका ऑब्जेक्टिव है, आप ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से जीएस पढ़ोगे वहां पे जीएस का जो कट ऑफ है बहुत ज्यादा है, एक सौ सोलह नंबर। लेकिन अगर आपने एक सौ सोलह नंबर यहाँ पे ले आए, तब यहाँ पे जो है, यहाँ पे मानना आसान है, क्योंकि 686 में एक आपका पेपर 400 नंबर का आपका अपना है, एक आप दूसरा ऑप्शन पहले ही पढ़ लोगे। तो तैयारी कैसे करो, सबसे पहले अगर आप कोई भी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के किसी भी ईयर में हो, सबसे पहले दोनों ऑप्शनल प्रिपेयर कर लो।
अगर आपने सपोज करो Agriculture Engineering ऑप्शनल लिया है और फॉरेस्ट्री, अगर आपने दोनों ऑप्शनल ये प्रिपेयर कर लिए एक बार, आपको पता है मेरे दोनों ऑप्शनल प्रिपेयर हो गए, क्योंकि इसमें क्या है स्टेटिक पार्ट, स्टेटिक पार्ट है, आपने एक बार प्रिपेयर कर लिया उसको रख दो। फिर प्रिपेयर करने का मतलब क्या है, सारे previous year question paper solve कर लो और उनको लिख के देख लो आंसर। बस आपको लिखने की प्रैक्टिस बहुत ज्यादा करनी है, क्योंकि यहाँ पे लिखने की स्पीड में अलग से वीडियो बनाऊंगा कि कैसे, कैसे एक अच्छा आंसर लिखा जाए। आपको लिखने की प्रैक्टिस ज्यादा करनी है, आपको आंसर राइटिंग का एक्सपर्ट बनना पड़ेगा वहां पर, कि आपको पता होना चाहिए आप कैसे, कैसे फ्लो चार्ट बना रहे हो, कैसे डायग्राम बना रहे हो, कैसे फॉर्मूला लिखना है। तो ये सब लिखने की प्रैक्टिस कर लो, एक ही बार करनी है। और मुझे ऐसा लगता है इस काम को करने में आपको छह से सात मंथ, छह सात महीने से ज्यादा नहीं लगना चाहिए दोनों ऑप्शनल को। तीन चार महीने एक ऑप्शन को दो, तीन चार महीने दूसरे ऑप्शनल को दो, तो छह सात महीने में दोनों ऑप्शनल अगर तैयार हो गए, क्योंकि अगर आपके दोनों ऑप्शनल तैयार हैं, जिस साल फिर आपका प्री निकला, देखो प्री हो सकता है एक साल निकले फिर अगले साल निकले, तो आपका मेन निकलने में ज्यादा चांसेस है, क्योंकि यहाँ पे एकदम कट ऑफ डिक्रीज हो जाती है। प्री की कट ऑफ तो काफी है, यहाँ पे कट ऑफ चौदह सौ में तो छह सौ छियासी मारनी है। अगर आप इसी में बहुत ज्यादा मार दो इन दोनों ऑप्शनल में, यूपीएससी में ऐसा नहीं कि बहुत जल्दी नंबर मिलते हैं, आपको आंसर उस लेवल का लिखना पड़ता है लिखने के लिए, तो ये छह सौ छियासी भी अच्छी खासी कट ऑफ है चौदह सौ में से, फिफ्टी परसेंट है, लगभग सात सौ नंबर पर, सात सौ नंबर में पर प्रॉब्लम क्या है, ऑप्शनल स्कोरिंग होते हैं, अगर आप ऑप्शनल अच्छा करोगे तो आपको स्कोरिंग होगा वहां पर, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये आपका रहा पूरा। और अगर आप इंटरव्यू कट ऑफ देखोगे सत्रह सौ में गई, तो सत्रह सौ में गई है नौ सौ अठारह, तो फाइनल सिलेक्शन आपका मेन और इंटरव्यू का होता है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो आपकी प्री की कट ऑफ कितनी गई, जनरल के लिए एक सौ सोलह, मेन के लिए सिक्स एटी सिक्स, तो ये आपको ध्यान रखना, और फाइनल के लिए नौ सौ अठारह। तो मैं बता रहा हूँ कैसे तैयारी करो। सबसे पहले दोनों ऑप्शनल कंप्लीट करो। आप फॉरेस्ट्री जो भी ऑप्शनल चूज करना, दोनों ऑप्शनल कंप्लीट कर लिए, छह सात महीने का टाइम दो अपने आप में, दोनों ऑप्शनल आप सबसे पहले कंप्लीट करो, फिर आप प्री में लगो। फिर जैसे ही आपका प्री निकलेगा, और सबसे अच्छी बात है अगर आप सेकंड ईयर में हो, सेकंड ईयर वाला तो बहुत अच्छा प्लान कर सकते हैं। आप सेकंड ईयर में हो, सबसे पहले आप ऑप्शनल देखो, सबसे पहले अगर कोई Agriculture Engineering फर्स्ट ईयर में आया, फर्स्ट ईयर वाला बच्चा क्या करे, फर्स्ट ईयर वाला बच्चा छह महीने तक जितना एंजॉय वो कर सकता है उतना एंजॉय करे, जितना वो करना चाहता है, जितनी मूवीज देखनी है, जितना घूमना है, सब करे छह महीने। अगले छह महीने में दो ऑप्शनल पढ़ लिया आपने, एग्रीकल्चर और इंजीनियरिंग और ये, और ये मैं बता रहा हूँ अगर आपने वो दो ऑप्शनल पढ़ लिए ना, जितना आप पूरी बीटेक में नहीं पढ़ोगे उससे ज्यादा इसके लिए एग्जाम के लिए पढ़ लोगे, और वो आपको बीटेक में भी हेल्प करेगा, सीजीपी में भी हेल्प करेगा बनाने में, और आपकी तैयारी भी हो जाएगी। दोनों ऑप्शन वहां पे खत्म कर लिए, फिर आप लग जाओ प्री में। अगर आप प्री पढ़ते हो एक दो साल तक पहले से ही, बिल्कुल चार साल का बिल्कुल प्लान बनाओ वहां पर, आप मतलब जैसे ही आप चार साल बाद निकलो ना, जब आप एग्जाम के लिए पहली बार बैठो तो आप इतने तैयार हो जाओ उसमें, क्योंकि ये जॉब की सबसे बड़ी बात क्या है कि हर साल हो रही है, एश्योरेंस है भाई, एक एश्योरेंस है, यूपीएससी हर साल पेपर करवा रहा है इसका। आप पिछले साल का ट्रेंड देख लो, दो हज़ार चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, हर साल पेपर आ रहा है, हर साल वैकेंसी आ रही है, नब्बे सौ वैकेंसी है, यूपीएससी करवा रहा है, सबसे बड़ी बात पेपर प्री यूपीएससी करा रहा है, और इससे बड़ी बात क्या होगी हमारे लिए, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है।
नेक्स्ट करते हैं। तो ये वही डेटा है जो पिछली बार डिस्कस करा था। मैं इसको बहुत ज़्यादा कंपटीशन नहीं मानता। अब बच्चे आईआईटी का भी एग्जाम देते हैं, एएस का भी देते हैं, आप कोई भी इंडिया में जॉब देखोगे तो बहुत नंबर ऑफ कैंडिडेट्स अप्लाई करते हैं। तो इन इन फिगर देखो, सत्तानवे हज़ार दो हज़ार चौदह में करे थे, एक लाख एक हज़ार अपीयर हुए थे, फिर अठानवे हज़ार, फिर एक लाख पाँच, दो हज़ार अठारह में एक लाख बाईस। प्री में एक लाख बाईस बच्चे हैं, वो बारह सौ, ग्यारह सौ अठहत्तर बंदों को लेते हैं। हर एक सौ दस, एक सौ बीस में एक बंदा सिलेक्ट होगा फॉर जो भी आपका रेशियो बैठ रहा है, ठीक है। वन रेशियो एक सौ बीस कर लो या वन रेशियो एक सौ बाईस कर लो, जो भी बैठ रहा है, एक सौ दस, एक सौ पंद्रह। तो आपको पता है इतना कंपटीशन तो हर एक एग्जाम में है। तो प्री में आपको ये पता है कि इतने सीटों पे, नब्बे सीटों पे इतने नंबर को क्वालिफाई, इतने नंबर को कॉल करता है वो यूपीएससी। अगर आपका प्री, अगर आपका मेन बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है ना, जिस दिन देखो प्री तो क्वालिफाइंग है, प्री को तो आपको क्वालिफाई करना है बस, लेकिन अगर आपका मेन स्ट्रॉन्ग है, आपका ऑप्शनल स्ट्रॉन्ग है, तो आप हो सकता है फर्स्ट अटेम्प्ट में निकाल लो अगर आपने बहुत ज्यादा प्रैक्टिस कर रखी है उस ऑप्शनल के लिए। तो ये आपको ध्यान रखना है इन चीजों का कि कैसे आपको फाइनल मेरिट लिस्ट में आना है, जो मैटर करती है बहुत ज्यादा। अब देखते हैं हम Agriculture Engineering का। ये Agriculture Engineering का डेटा है आपका 2017 का, 2017 से 2018 का है, यूपीएससी की रिपोर्ट से लिया गया है, पर शायद मुझे लगता है मिसप्रिंटिंग हो गई, 2018 का होना चाहिए, चेक कर लेना। अब इसमें क्या है, इसमें यह है the number of candidates who have attended the personality test. ये ऑप्शनल वाइज डेटा है। आप कोई भी आप प्री एग्जाम निकालते हो, फिर आप मेन में ऑप्शनल चूज करते हो, राइट, you are having the, आपको फ्रीडम है, आप कोई भी दो ऑप्शनल चूज करो। अब मैं डेटा लेकर आया हूं कि कौन कौन से ऑप्शनल का कितना सक्सेस रेट है, बट ये मेन का डेटा नहीं है, हमारे पास ये डेटा नहीं है कि किसने प्री निकाला तो मेन कितने बच्चों ने दिया। ये डेटा है मेन के बाद जो इंटरव्यू में पहुंचे उनका डेटा है। How many person with, with this optional have qualified for the interview. Main का डेटा नहीं है, ध्यान रखो। हमें ये नहीं पता मेन कितने बंदों ने लिया था Agriculture Engineering से, हमें ये पता है कि मेन जितने उन्होंने भी दिया हो उसमें से 33 बंदों, 34 बंदों ने इंटरव्यू दिया था Agriculture Engineering ऑप्शनल से। तो अगर आप देखोगे तो बीएससी एजी में 29 बंदों ने ये इंटरव्यू दिया था विद दिस ऑप्शनल, 34 ऐसे आपके ऑप्शनल की लिस्ट है। ये आपका होता है कि कितने बंदे रिकमेंडेड हुए, रिकमेंडेड मतलब 34 बंदों ने अपीयर हुए थे, 13 बंदों का सिलेक्शन हुआ, तो सक्सेस रेट आपका होता है 38.2%। अगर मैं यहां पर अब सक्सेस रेट की बात करूं, अगर आप देखोगे सक्सेस रेट को हम डिस्कस करते हैं थोड़ा, ये रहा सक्सेस रेट 38.2% है Agriculture Engineering का। आपका सबसे अगर देखोगे सबसे ज्यादा हाई सक्सेस रेट है 66.6%, एक ये, एक 60% इसमें कैंडिडेट कम है, ये 50, 55.6। तो ये आपको टॉप के सक्सेस रेट दिख रहे होंगे। लेकिन जो सबसे ज्यादा कैंडिडेट्स यहाँ पे पहुंच रहे हैं, जो आपके इंटरव्यू में पहुंच रहे हैं, अगर आप देखोगे तो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स 34 ये रहा, एक 189 और एक ये 92। तो तीन जो है बहुत ज्यादा ऑप्शनल, प्रीफरेबल ऑप्शनल होते हैं इंटरव्यू में पहुंचने के लिए। कौन कौन से?
जियोलॉजी, फॉरेस्ट्री और Agriculture Engineering. तो जो भी Agriculture Engineering वाले हैं, अगर आप इस डेटा को चूज करते हो, Agriculture Engineering तो ले ही सकते हैं, 34 बंदे पहुँच ही रहे हैं इंटरव्यू में, इसमें ऐसी क्या प्रॉब्लम, इंटरव्यू मेन ही तो क्रैक करना है मेन। और यहाँ पे क्या है, 189 पहुँच रहे हैं फॉरेस्ट्री में, तो फॉरेस्ट्री एक बहुत ही प्रिफरेबल ऑप्शनल के उसमें हुआ है। तो आप देखोगे तीनों ऑप्शनल का जो है, और ये सक्सेस रेट गिवन है उसका, ठीक है। तो ये आपका सिर्फ 2018 का था, गलती से मेरे 2017 लिख दिया है क्योंकि हमारे पास अभी एक और डेटा है, नेक्स्ट स्लाइड में आएगा। ये आपका है 2000, ये भी 2017 का है, ये 2017 का होना चाहिए, ये यूपीएससी की एनुअल रिपोर्ट में ही कहीं ना कहीं गलत लिख दिया था, ठीक है। अब इसको डेटा को डिस्कस करते हैं। अगर आप इसको डिस्कस करोगे तो ये रहा देखो 31 बंदे Agriculture Engineering में 31 स्टूडेंट पहुँचे थे। ये इंटरव्यू का है, हमें नहीं पता मेन किसने दिया, मेन का कोई डेटा नहीं है हमारे पास। जब ये यूपीएससी ने डेटा नहीं दिया तो हम कैसे कमेंट कर सकते हैं उसमें, क्या पता 100 बंदे हो, क्या पता 31 ही हो, क्या पता 62 हो, कितने बंदों ने मेन दिया हमें ये नहीं पता। How many attended the personality test, personality test मतलब इंटरव्यू विद दिस, राइट। तो 31 बंदों ने दिया था, 31 बंदे यहाँ पहुँचे थे, ठीक है। और ये फिर 256 इससे ऊपर है, 133 इससे ऊपर है। तो फॉरेस्ट्री अगेन जियोलॉजी और मैथमेटिक्स का भी अच्छा रहा था, 51 बंदे पहुँचे थे। यहाँ भी आपके 33 है शायद ये। फिर सक्सेस रेट की बात करें तो ये 15, तो यहाँ पे सक्सेस रेट जो तो काफी इंक्रीज हो गया। ये तो इंटरव्यू पैटर्न पे डिपेंड करता है जनरली कैसा आपका इंटरव्यू हुआ है। ये भी सक्सेस रेट काफी अच्छा है, बट ये सक्सेस रेट कैसे निकाला गया है, the person who have given the interview, who have been selected from the interview divide by given the interview, मतलब ये इंटरव्यू का है basically success rate for that optional, ठीक है। तो 48.4% ऐसे निकल रहा है, 15 डिवाइड बाई 31, राइट, हाँ 15 डिवाइड बाई 31 इंटू 100, ऐसे ही आपका हर किसी का ऑप्शनल का सक्सेस रेट निकला है। तो आपको पूरी लिस्ट गिवन है, तो आप Agriculture Engineering ले सकते हो। एक दूसरा ऑप्शन अगर आप लेना चाहते हो तो फॉरेस्ट्री, मुझे तो फॉरेस्ट्री दिखता है, मैं तो फॉरेस्ट्री के साथ जाऊँगा, मुझे सिलेबस शॉर्ट लगा था। बट आप क्या करो, यूपीएससी की साइट पे जाओ पूरे मन से, पहले पूरे 15 दिन डिवोट करो ऑप्शनल को डिसाइड करने में, क्योंकि वो सबसे बड़ी चीज है। आपको पता है मेन में हो क्या रहा है सर, दो ऑप्शनल है, ऑप्शनल 1 ऑप्शनल 2, इंग्लिश और जीके। अब इंग्लिश सभी का पेपर सेम है, इंग्लिश में क्या है, रिपोर्ट राइटिंग ऐसे ये सब है, तो आप तो वो तो करोगे ही 300 नंबर का। जीके आपने प्री के लिए पढ़ा तो वो करोगे ही करोगे, तो ये 300 और 300 600। यहाँ पे जीके बहुत नहीं पढ़नी, यहाँ पे दोनों ऑप्शनल मेरिट डिसाइडिंग फैक्टर है, क्योंकि आप चूज कर रहे हो इसको, you are choosing the optional. भाई यही तो आपको विकल्प है, जहाँ आपको खुद चूज करना होता है ना, वहाँ से चीजें आपको करती हैं। आप उस कभी भी ऐसे होते हैं कि ऑप्शनल में आप इतने मार्क्स स्कोर कर लेते हो कि कोई आपके आसपास भी नहीं आ पाता, अगर आपने उस, उसको इतना पढ़ रखा है। तो ऑप्शनल आपका मेरिट डिसाइडिंग फैक्टर हो जाता है वहाँ पर, बहुत मेन है ऑप्शनल, अगर आप प्री क्लियर कर लो वहाँ पर तो, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं।
ये एक और डेटा है 2016 का। 2016 में Agriculture Engineering से आपके गए थे 19 बच्चे, 9 बंदों का फाइनल सिलेक्शन हुआ, बीएससी एजी से 48। तो अब देखोगे तो 16 में 16 थे, ये 19 बंदे पहुँचे थे। फिर फॉरेस्ट्री अगर डेटा देखे तो फॉरेस्ट्री से 232 है और जियोलॉजी से 140। तो again you will see the high number in these two optional, geology और फॉरेस्ट्री। तो आप इसमें से कोई चूज कर सकते हो, और Agriculture Engineering आपने पढ़ रखा है तो उसको चूज कर सकते हो। तो देखो 2000, अगर मैं बात करूँ 2000, उसमें 34 है, यहाँ पर जो मेन जो इंटरव्यू में पहुँचे हैं 31 है, और फिर यहाँ पे, यहाँ पे गिरा था 2016 में 19। तो इस तरीके से आपको ऑप्शनल का पूरा वेरिफिकेशन हो गया है। आपको ये यूपीएससी एनुअल रिपोर्ट में आना है, ये पूरा स्टेटिस्टिक्स मिल जाएगी। थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है डेटा में, पर आपको मिल सब कुछ जाएगा वहां पर कि आपको कैसे ऑप्शनल चूज करना है, क्या चीजें आपकी रहेंगी। अभी जो इस साल का पेपर है, जो यूपीएससी का पेपर है, वो जो आपका, अ, प्री का एग्जाम है, right, civil services preliminary examination, ये पेपर जो है आपका 9 मई को होगा, right. The date of the examination is ninth मई है, हाँ 9 मई 2021, नहीं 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 27 जून का, सॉरी 27 जून को पेपर है ये फॉरेस्ट सर्विस और सिविल सर्विस का। जो आपका एएस और IFS है उसका प्री सेम होता है। 10 फरवरी को नोटिफिकेशन आना चाहिए था, अभी तक नहीं आया है। 2 मार्च लास्ट डेट है, तो जितने बच्चे देख रहे हो तो 2 मार्च तक अप्लाई कर सकते हैं, नोटिफिकेशन मिल जाए, अभी तक तो नहीं आया है साइट पर। अ, 27 जून को इनका पेपर होगा प्री का। अगर मैं मेन के पेपर की बात करूं IFS की, तो Indian Forest Service main examination, तो ये आपका मेन होगा 21/11 को, ठीक है। तो 21/11/2021 को ये मेन होगा। इसलिए हमने सेप-, जो टेस्ट सीरीज है वो सितंबर से अक्टूबर मंथ में रखी है। तो आपका यूपीएससी 2021 का Optional Agriculture Engineering का कोर्स रेडी है। जो बच्चे अभी से प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो 6-7 महीने का शेड्यूल बनाए अपने दोनों ऑप्शनल के लिए। ज़्यादा से ज़्यादा उसको 8-9 महीने, आप पहले साल हो तो पहले 2 साल में 8-9 महीने तक उसको करो, 2 महीने 8-9 महीने का टारगेट रखो कि 8-9 महीने में मुझे दोनों ऑप्शनल पहले प्रिपेयर कर लेने हैं, क्योंकि आपने ऑप्शनल प्रिपेयर कर लिया आपका आधा काम हो गया। क्योंकि फिर आपको सिर्फ प्री पे फोकस रखना है, वो ऑप्शनल क्या है, सब्जेक्टिव है। फिर आपको सिर्फ जीके पढ़नी है, क्योंकि जीके से ही आपका जो मेन का एक पेपर है वो तैयार हो जाएगा, और फिर आपको सिर्फ जीके पढ़नी है। जीके पे इतना फोकस करना है कि आपको जो 1,22,000 बच्चे बैठ रहे हैं और जो 1100 बच्चों को कॉल आएगा उसमें लाना है, कैसे भी नाम कैसे भी लाओ उसको, वो करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो मैं बताया था फिर से इस कोर्स में, ये आपका Agriculture Engineering का कोर्स है, इसमें सिर्फ Agriculture Engineering paper 1 paper 2 discuss है। इसमें Handwritten Notes रहेंगे, टेस्ट सीरीज रहेगी। टेस्ट सीरीज जो है सितंबर अक्टूबर शेड्यूल मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया था, प्री रिकॉर्डेड वीडियोस रहेगी। और, अ, अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप हमें फ़ोन नंबर लिख लो, मैं फ़ोन नंबर दे देता हूँ, आप वहाँ पे जो है डिस्कस कर देना, ठीक है। Nine zero five eight four two seven one six five, ठीक है, 27165, इस नंबर पे कॉल कर सकते हो। जो बच्चे भी एमटेक में हैं अभी या जो बच्चे भी जॉब कर रहे हैं उनसे मेरे को ज़्यादा एस्पिरेशन है, क्योंकि आप ऑलरेडी सेटल्ड हो। तो जब भी हर कोई सेटल्ड हो जाता है, आप अगर एमटेक में हो, पीएचडी में हो या किसी और डिपार्टमेंट में जॉब कर रहे हो, स्टेट में हो, तो फिर आपको एक दिखता है अब मुझे यूपीएससी करना चाहिए लाइफ में, क्योंकि यूपीएससी वो एग्जाम है इंडिया में अगर मैं ये बोलूँ कि उससे बड़ी कोई जॉब नहीं है तो मैं गलत नहीं बोल रहा। एक एएस को मैं उससे ऊपर मान लूँगा, लेकिन यूपीएससी ये भी सेंट्रल कार्डर है, सेंट्रल के ऑफिसर है, सेंट्रल मिनिस्ट्री है और यूपीएससी ऑर्गेनाइज करा रही है। यूपीएससी एक वो एजेंसी है जिसके लिए हर कोई बंदा लाइफ में कभी-कभी सोचता ही है कि इसके लिए प्रिपेयर करना है। बाकी आपको यूपीएससी का मोटिवेशन हो तभी प्रिपेयर करो, अगर आपको मोटिवेशन खुद से है, मेरे कहने में मत करना, वरना यूपीएससी होगा भी नहीं। क्योंकि यूपीएससी के लिए आपको एक इनर मतलब सेल्फ मोटिवेशन होना बहुत जरूरी है और वो खुद से ही आता है। अगर आपको गवर्नमेंट सेक्टर में काम करना है, सोशल सेक्टर में करना है, गवर्नमेंट को सर्व करना है, पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन, एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब पसंद है, तो आपको अगर ये कल्चर पसंद है, वर्क कल्चर, तभी आप इसमें आओ। किसी के कहने में मत आना, फिर से बोल रहा हूँ, किसी के।